अब और दो टर्म्स हैं इसके अंदर, एक है coaching and mentoring. ये भी आपने दो लफ्ज़ अक्सर सुने होंगे, आज इसको थोड़ा सा समझ लेते हैं कि इन दोनों में क्या फ़र्क है, coaching and mentoring. ये बेसिकली सादा लफ्ज़ों में दोनों का मकसद एक ही होता है। आगे मैं आगे जाके डिफरेंसेस भी एक्सप्लेन कर दूंगा। मकसद दोनों का एक ही होता है, गाइड करना अपने से जूनियर जो हैं प्रोफेशन के अंदर या जो दूसरे लोग हैं उनको गाइड करना, उनको समझाना, सिखाना वगैरह वगैरह, ठीक है। तो ये आ जाता है किसमें, coaching and mentoring. तो अब coaching क्या होती है और mentoring क्या होती है, आप देखें इसको ज़रा गौर से। Mentoring में ये होता है कि ऑन गोइंग रिलेशन है that can last for a long period of time, लंबे अरसे तक। जबकि coaching में हम क्या करते हैं, relationship generally has a set duration. अब देखें क्रिकेट में हम क्या कहते हैं, मेंटोर नहीं बोलते, क्रिकेट में क्या बोलते हैं, क्रिकेट कोच। वो बेसिकली एक साल के लिए, दो साल के लिए, तीन साल के लिए हायर किया जाता है, ठीक है ना। जबकि मेंटोर कौन होता है, वो आपका ऐसा उस्ताद होता है जो आपका लाइफ लॉन्ग उस्ताद भी हो सकता है, उसकी कोई लिमिट नहीं होती, ठीक है ना, वो कोई भी हो सकता है। अच्छा, can be more informal and meeting can take place as and when the mentee, यानी जो इसको mentoring जिसकी की जा रही है, यानी शागिर्द, नीड सम एडवाइस, गाइडेंस और सपोर्ट। ये इनफॉर्मल स्ट्रक्चर होता है मोस्टली, और कहीं भी मीटिंग हो जाती है, दोनों आपस में मिलके कहीं भी बैठ जाते हैं और एडवाइस, सपोर्ट, गाइडेंस का मैकेनिज्म करते हैं। ये क्या होता है, generally more structured in nature and meeting are scheduled on regular basis. तो आपने देखा क्रिकेट की अगर मैं आप एग्जांपल ले लें ताकि बात हमें समझने में आसानी हो जाए, तो जो क्रिकेट में coaching होती है वो ऐसे नहीं होता कि बस कहीं भी बैठ गए, होटल में बैठ गए, उधर बैठ के coaching हो रही है, नहीं, वो ग्राउंड में बुलाएगा आपको, सुबह पाँच बजे आ जाएं, ये पहले हम रनिंग करेंगे, फिर एक्सरसाइज होगी, फिर ये होगा वगैरह वगैरह, ठीक है। तो रेगुलर बेस पे अपने उस पर चलते हैं। मोर लॉन्ग एंड टेक क्या, more long term and take broader view of the person, more long term, ठीक है ना। मैंने जैसे बताया कि लॉन्ग टर्म होती है और जो स्टूडेंट है यानी जिसको मेंटी बोलते हैं, मेंटी, ठीक है ना, उसको as a whole human being उसकी जो है वो उसकी गाइडेंस और सपोर्ट का काम किया जा सकता है। जैसे आजकल अगर आप अर्तुगरुल ड्रामा अगर देख रहे हैं तो उसमें अर्तुगरुल जो है आपने देखा होगा कि उसमें इब्नुल अरबी जो है उनको दिखाया गया, तो वो बेसिकली mentoring कर रहे हैं। वो जहाँ जाता है अर्तुगरुल तो वो उसको कहीं ना कहीं उसको हेल्प आउट करते रहते हैं, गाइडेंस देते हैं, समझाते रहते हैं और उसकी हिम्मत बंधाते हैं। That is called mentoring, right. और coaching में क्या होता है, short term, time bound and focus on the specific development area. देखें ये बड़ा इंपॉर्टेंट।
mentoring में पूरे इंसान को इंसान को एज ए पूरे ह्यूमन बीइंग लेकर उसके हर एरिया के ऊपर उसको गाइडेंस दी जाती है, जबकि coaching में एक स्पेसिफिक चीज़ पे ही गाइडेंस दी जाती है। जैसे मिसाल के तौर पे जो बॉलिंग कोच है, वो बैटिंग की टिक्स एंड ट्रिप्स नहीं सिखाता आपको, ठीक है ना? वो बॉलिंग ही सिखाएगा। इवन बॉलिंग में भी फिर जो स्पिन बॉलिंग को कोच होगा, वो स्पिन बॉलिंग या रिवर्स स्विंग वगैरह दिखाएगा। और जो लास्ट सॉरी जो फास्ट बॉलिंग का कोच है, वो वो फास्ट बॉलिंग सिखाएगा। जो फील्डिंग का कोच है, वो फील्डिंग सिखाता है। तो स्पेसिफिक डेवलपमेंट एरियाज होते हैं। Mentor is usually experienced and qualified than the mentee. Often the senior person the organization can pass on knowledge, experience and open the doors otherwise out of reach of the opportunity. Mentor कौन होता है? आमतौर पे एक एक्सपीरियंस्ड बंदा होता है, ज़्यादा क्वालिफाइड होता है, बड़ा होता है अपने स्टूडेंट से, अपने मेंटी से, एक्सपीरियंस में, नॉलेज में, स्किल में, ठीक है ना? तो वो उसकी जो है वो क्या कर रहा होता है, उसको सिखाता है मुख्तलिफ अपॉर्चुनिटीज़ के बारे में, नॉलेज के बारे में, एक्सपीरियंसेस के बारे में, ठीक है? तो उसके लिए नए नए दरवाजे खुलते हैं। जबकि कोच क्या होता है? Coach is generally not performed on coaching is not performed on the basis of coach needs to have direct experience from the client formal occupation rules. उसको ज़रूरी नहीं है कि उन सारी चीज़ों का पता हो। जैसे आमतौर पे आपने देखा होगा कि जो क्रिकेट का कोच होता है, ऐसे भी कोचेज आए हैं जिन्होंने कभी क्रिकेट खुद खेली ही नहीं है। मतलब अब एक बंदा सचिन तेंदुलकर को कोच कर रहा है, वो खुद सौ सेंचुरियाँ मार चुका है, लेकिन जो कोच है हो सकता है उसने दस मैच खेले हों, लेकिन वो बहरहाल coaching कर रहा होता है। तो ऐसा नहीं है कि जैसे mentoring में होता है, mentoring में होता है कि जी वो एक्सपीरियंस भी है, ज़्यादा क्वालिफाइड है और वो अपना एक्सपीरियंसेस और ये चीज़ें सिखा रहा है। Coaching में ये चीज़ नहीं है। Coaching में बस वो उसका एक डायरेक्ट एक्सपीरियंस है किसी एक चीज़ में और वो उसको सिखा, उससे उसको फ़र्क नहीं पड़ता कि उसके ऑफ क्या रूल्स हैं, क्या रेगुलेशंस हैं उस बंदे के अपने ऑर्गेनाइजेशन के हिसाब से, unless the coaching is a specific sales focus. अच्छा, focus is on career and personal development. Mentoring में क्या होता है, उसका करियर बनाया जा रहा है, उसकी शख्सियत को निखारा जा रहा है, पर्सनल ग्रूमिंग की जा रही होती है। इसमें फोकस क्या है, development of an issue at work. इसमें शख्सियत को नहीं निखारा जाता, बल्कि उसकी कोई जो ख़ास सेट ऑफ स्किल है उसको इम्प्रूव किया जाता है, या अगर उसका कोई प्रॉब्लम है उसको सॉर्ट आउट किया जाता है। जैसे मिसाल के तौर पे न्यूट्रिशन जो है वो हायर किए जाते हैं स्पोर्ट्स के अंदर, तो अगर किसी को ओबेसिटी है, किसी का ब्लड प्रेशर कंट्रोल करना है या कोई और ऐसा प्रॉब्लम है तो वो होता है। इसी तरह बॉलिंग कोचेज हैं तो वो देखते हैं यार किस बॉलर को क्या प्रॉब्लम आ रहा है। जैसे आपने देखा होगा तो अक्सर दिखाते हैं कि वो जो बॉल कराते हैं तो उनका आर्म का जो एक्शन है, यानी बाजू का जो एक्शन है वो ठीक नहीं है, तो ये एक इशू है, तो वो उसको प्रैक्टिस कराएगा कराएगा और वो उसके ऊपर काम कर रहा। उसका इससे गरज नहीं है कि इसकी तख्लीक की, इसकी जो शख्सियत है उसको निखारा जाए, नहीं, बस वो उसकी बॉलिंग के उस एंगल को सेट करेगा। Agenda set by the mentee with the mentor, providing support and guidance to operate them for future roles. ठीक है, एजेंडा क्या है? मेंटी सेट करता है, ठीक है, यानी जो स्टूडेंट है मेंटोर के साथ मिलके और उससे सपोर्ट और गाइडेंस लेने के लिए और फ्यूचर रोल्स के लिए, ठीक है ना, फ्यूचर में जो उसने परफॉर्म करना है। The agenda is focused on achieving specific immediate goal. इधर एजेंडा क्या होता है? अभी गोल क्या है कि भाई इसकी बॉलिंग सेट हो जाए ताकि ये अच्छी विकेटें लें, ताकि मुल्क जीत जाए। तो एक स्पेसिफिक इमीडिएट गोल क्या है कि इसका आर्म का एक्शन सेट हो जाएगा तो इसकी बॉलिंग की लाइन एंड लेंथ सेट हो जाएगी, तो वो अच्छे से परफॉर्म कर लेगा। मैं आपको बार बार क्रिकेट की एक ही एग्जांपल से सारा coaching का कॉन्सेप्ट समझा रहा हूँ ताकि आपको समझने में आसानी हो। Mentoring involves more around developing the mentee professional career. यहाँ पर क्या हो रहा है, इसमें हम ये कर रहे हैं कि उसकी जो प्रोफेशनल करियर है उसकी भी ग्रूमिंग हो जाए। जो मेंटी है यानी जो स्टूडेंट है उसको ओवरऑल प्रोफेशनली भी फायदा हो। जबकि coaching revolves more around the specific development. इसमें आप देखें बार बार एक ही बात आ रही है, स्पेसिफिक। इसमें कोच एक ख़ास मकसद के लिए, अब कंक्लूजन दे रहा हूँ, कोच एक ख़ास मकसद के लिए, एक ख़ास टाइम फ्रेम के लिए और एक ख़ास इशू को रिजॉल्व करने के लिए या एक ख़ास स्किल को डेवलप करने के लिए होता है। बस ये मैंने सारा आपको क्रक्स बता दिया। जबकि मेंटोर क्या होता है, ये ओवरऑल होता है, ये जर्नल होता है, ये जनरल गाइडेंस और पर्सनल डेवलपमेंट, करियर डेवलपमेंट में आपको गाइड करने वाला। अक्सर आपने देखा होगा कि जो बड़े-बड़े नाम होते हैं तो वो अपने बताते हैं कि जी मेरा ये फलां उस्ताद था जिसने मुझे सिखाया और ये किया और वो, तो वो सारी ज़िंदगी उसको उस्ताद ही मानता है, सारी ज़िंदगी वो उसका जो है वो उसको फॉलो करता है, उसकी बात को। जब जब उसको प्रॉब्लम आता है लाइफ के जिस हिस्से में भी, तो पर्सनल हो, प्रोफेशनल हो, करियर के हवाले से हो, वो उसी से जाके गाइडेंस लेते हैं। ये जो आम सादा लफ्ज़ में जो पीर मुरीद का कॉन्सेप्ट है वो समझ लें कि mentoring टाइप का कॉन्सेप्ट, वो उसी के पास जाता है, उससे अपने मसले डिस्कस करता है, उसको कहता है अच्छा ऐसे कर लें, ऐसे कर सही वाले असली पीर, नकली दो नंबर नहीं है जो पैसे लेते हैं और अच्छा कहते हैं चंदा डाल दो, बकरा ले और दुम्बा ले और वो वाले नहीं, जो सही लोग थे, नेक बंदे, वो लोगों को इसी तरह, तो वो लाइफ लॉन्ग प्रोसेस। तो ये है बेसिकली mentoring एंड coaching में फ़र्क। ठीक।